हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PareekshaBaaz पर। मेरा नाम है मोहम्मद नवाजिश और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, और वो टॉपिक हमारा क्या है, Carbon Farming. तो अब देखिए, नाम से आपको शायद कुछ चीजें यहां से समझ में आई होंगी, लेकिन सबसे पहले मैं बताता हूं कि इस टॉपिक को आप रिलेट कहां पर कर सकते हो। देखो, जैसे फार्मिंग की बात हो रही है सो ऑब्वियसली आप इसे एग्रीकल्चर से कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन एग्रीकल्चर के साथ साथ ये टॉपिक अगर हम जोड़ना चाहें तो हम इसे जोड़ेंगे किसके साथ, एनवायरनमेंट के साथ। और एनवायरनमेंट में भी अगर आप देखोगे तो जो आपका ग्लोबल वार्मिंग, climate change वाला जो टॉपिक है उससे आप इसे क्या कर सकते हो, जोड़ सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं कि ये Carbon Farming क्या होती है, इससे रिलेटेड जितनी भी डिटेल्स हैं उनके बारे में बात करेंगे हम लोग। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि अगर बात आती है कि Carbon Farming, कार्बन खेती होती क्या है, तो आप कह सकते हो कि ये एक स्ट्रेटेजिक अप्रोच है, एक एक तरीके से आप कहोगे एक तरीका है खेती करने का, एक रणनीतिक उपागम है, ठीक है। अब इसमें किया क्या जाता है, इसमें देखिए कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन पर ध्यान दिया जाता है, कार्बन के अधिग्रहण पर ध्यान दिया जाता है। अब बात आती है सीक्वेस्ट्रेशन क्या होता है। सीक्वेस्ट्रेशन का सिंपल सा मतलब होता है कि जो हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर कार्बन है उस कार्बन को आप किसी चीज में क्या कर दीजिए, स्टोर कर दीजिए, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें आ जाता है कि हम ऐसी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को, यानी कि कृषि की खेती के ऐसे तरीकों को अपनाएं जिससे हमारा क्या हो पाए, कार्बन का जो एब्जॉर्प्शन है, वायुमंडल से कार्बन का जो अवशोषण है वो बढ़ जाए, और साथ ही साथ आप देखोगे कि हम उस कार्बन को स्टोर कर पाए, उसका भंडारण कर पाए किसमें, जो हमारा प्लांट बायोमास है, यानी कि जो पौधे आप लगाते हो उनका जो जैव भार है, और साथ ही साथ मिट्टी के अंदर जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, कार्बनिक पदार्थ होता है उसमें, ठीक है। अब बात यह है कि अगर Carbon Farming आपको करनी है तो उसके लिए किन किन चीजों की जरूरत है। देखो, सबसे पहली चीज, कोई भी काम करने के लिए भाई प्लानिंग तो जरूरी होती है कि बिना प्लानिंग के, विदाउट प्लानिंग आप कोई काम जो है वो नहीं कर सकते। मॉनिटरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई काम आप कर रहे हो उसको ठीक से मॉनिटर करना कि वो काम सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है। और आ जाता है एडेप्टेशन, क्योंकि खेती की बात हो रही है भाई, भारत की अगर बात करोगे आप एक रीजन से दूसरे रीजन में अगर जाओगे तो कंडीशंस बदलती हैं, आप देखोगे टोपोग्राफी बदलती है, सॉइल बदलती है, क्लाइमेट बदलती है, तो लोकल कंडीशंस के हिसाब से चीजों को एडेप्ट करना, ये सारी चीजें Carbon Farming में ध्यान देने योग्य चीजें होती हैं। अब देखिए Carbon Farming भाई क्या फायदा हो जाएगा अगर Carbon Farming को अपनाया जाएगा, तो सबसे पहली चीज देखिए, जो हमारी क्रॉप यील्ड है यानी कि जो उत्पादकता है आपकी वो बढ़ेगी, सीक्वेस्ट्रेशन होगा कार्बन का, एटमॉस्फेयर से कार्बन को हटा करके आप मिट्टी में भंडारित कर सकते हो, पेड़ पौधों में भंडारित कर सकते हो। इसके अलावा जो हमारे पॉलिनेटर्स हैं, मतलब जो जीव जंतु हैं जो पॉलन ग्रेन्स को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं, उनके लिए हैबिटेट का काम करेगा। इसके अलावा आप देखोगे कि मिट्टी के अंदर मॉइस्चर को रेन वाटर को एब्जॉर्ब करने की, रिटेन करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है, ठीक है। सॉइल हेल्थ जो है वो इंप्रूव होती है, यानी कि मिट्टी और अच्छी हो जाएगी और बेहतर हो जाएगी, वाटर क्वालिटी आपकी इंप्रूव होगी। तो ये सारे के सारे बेनिफिट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए अब थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं कि भाई significance है क्या, इसके significance, इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में बात करें। सबसे पहली चीज है climate change मिटिगेशन। देखो हम सब लोग एक ऐसे एरा में चल रहे हैं जिस टाइम पर आप देखोगे हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर जो ग्रीन हाउस गैसेज है, हरित गृह गैसें हैं, उनकी मात्रा, उनका कॉन्सेंट्रेशन लगातार क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और इसमें भी अगर आप देखेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आ जाती है किसकी, CO2 की। भाई CO2 सबसे ज्यादा मात्रा में मिलने वाली ग्रीन हाउस गैस है। CO2 आप कह सकते हो वो गैस है जो हमारे अर्थ को गर्म करने के लिए, जलवायु को बदलने के लिए सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है। तो अगर Carbon Farming को एडॉप्ट किया जाता है, मान लीजिए कि भारत में ज्यादातर किसान जो है वो Carbon Farming करने लगते हैं, तो इसका एक फायदा क्या होगा? इसका एक फायदा ये होगा कि हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, जो CO2 का कॉन्सेंट्रेशन है वो क्या होगा, कम होगा। दूसरी चीज सॉइल हेल्थ एनहेंसमेंट, यानी कि मिट्टी का जो स्वास्थ्य है उस पर फर्क पड़ेगा। अब कैसे फर्क पड़ेगा, देखिए सबसे पहली चीज ये आ जाएगी कि भाई सॉइल हमारी हेल्दी हो जाएगी, मिट्टी के अंदर और अगर कार्बन इकट्ठा होगा तो उससे सॉइल की हेल्थ पर फर्क पड़ेगा। इसके अलावा वाटर रिटेंशन कैपेसिटी जो है मिट्टी के अंदर, देखिए मिट्टी के अंदर जब ऑर्गेनिक मैटर बढ़ता है ना, कार्बनिक पदार्थ बढ़ता है, तो वो मॉइस्चर को, वाटर को ज्यादा टाइम तक रिटेन करके रख पाती है। सॉइल इरोजन, मिट्टी का जो इरोजन है, मिट्टी का जो अपरदन है वो कम होगा। न्यूट्रिएंट्स की जो अवेलेबिलिटी है, यानी कि मिट्टी के अंदर पोषक तत्वों की मात्रा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और इससे जो आपकी फसल उत्पादकता है, जो आपकी एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी है, कृषि उत्पादकता है, उस पर सीधा सीधा असर हमें देखने को मिलेगा। अब जैसे इसमें एक एग्जाम्पल लेते हैं, भाई घरों में आप देखते हो ऑर्गेनिक वेस्ट निकलता है, कार्बनिक जो अपशिष्ट निकलता है उसको हम कंपोस्ट में बदल लें और उस कंपोस्ट को ले जाकर के हम किस में डाल दें, सॉइल में डाल दें। तो अब ऑर्गेनिक मैटर है, इसके अंदर कार्बन होगा ना। अब ये कार्बन आपने कंपोस्ट में बदल दिया और कंपोस्ट में बदल करके मिट्टी को दे दिया, तो वो कार्बन किस में जाकर के स्टोर हो गया, मिट्टी में जाकर के स्टोर हो गया। ये चीज ध्यान रखनी है। बायोडाइवर्सिटी एनरिचमेंट यानी कि जैव विविधता पर असर पड़ेगा। कैसे? जैव विविधता पर अगर असर की हम बात करें तो हमें एक चीज देखने को मिलेगी कि जो हमारे खेत हैं वो एक इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। भाई आप चाहे <clears throat> एग्रो फॉरेस्ट्री की बात करिए, नॉर्मल क्रॉप्स की बात करिए, आप एक पारिस्थितिक तंत्र की बात कर रहे हो ना, अगर वो पारिस्थितिक तंत्र आपका इंप्रूव होता है, बेहतर होता है, तो उसमें जो भी इंसेक्ट्स आते हैं, जो भी पॉलिनेटर्स आते हैं, जितने भी जीव जंतु ऐसे होंगे जिनको उस इकोसिस्टम से किसी तरीके का आप कह सकते हो फूड मिल रहा है, तो वो फ्लरिश करेंगे, उनकी ग्रोथ ज्यादा अच्छी होगी। इसके बाद आता है इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज। देखो फार्मर्स को इससे क्या फायदा हो सकता है। एक चीज तो हमें सीधा सीधा फायदा दिख रहा है कि आपकी सॉइल हेल्थ, मिट्टी का जो स्वास्थ्य है अगर अच्छा होगा, आपकी फसल का उत्पादन ज्यादा होगा, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, तो उससे आपको इकोनॉमिक बेनिफिट्स देखने को मिल जाएंगे। लेकिन एक चीज और है, जैसे जब हम क्योटो प्रोटोकॉल से थोड़ा सा इसे रिलेट करेंगे ना, क्योटो प्रोटोकॉल में एक चीज आई, मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म थी, उसमें उसमें बात आई भाई कार्बन क्रेडिट सिस्टम की। मान लीजिए आप कोई ऐसी एक्टिविटी करते हो जिस एक्टिविटी से CO2 का जो एमिशन है वो एक टन कम हो गया, मान लीजिए आपने एक टन CO2 का एमिशन बचा लिया, तो आप आप एक कार्बन क्रेडिट क्या कर लिया, आपने अर्न कर लिया, उस कार्बन क्रेडिट को आप क्या कर सकते हो, बेच सकते हो। तो अगर फार्मर्स ऐसी एक्टिविटी करेंगे, किसान जो है वो ऐसा काम करेंगे कि उन्होंने CO2 का एमिशन घटाया, अब CO2 का एमिशन घटा करके उन्हें क्या मिल सकता है, कार्बन क्रेडिट मिल सकता है। कार्बन क्रेडिट मिलेगा तो उससे वो बेच सकते हैं, उससे भी उनको इकोनॉमिक बेनिफिट्स जो है वो देखने को मिल जाएंगे। अब आते हैं कि इसकी टेक्निक्स क्या क्या हो सकती हैं, कौन कौन से तरीके हो सकते हैं। सबसे पहला आ गया फॉरेस्ट मैनेजमेंट। देखो फॉरेस्ट मैनेजमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप फॉरेस्ट की बात करोगे तो सीधी सी बात है कि हम ट्रीज की बात कर रहे हैं ना, हम वृक्षों की बात कर रहे हैं, हम वेजिटेशन की बात कर रहे हैं। वेजिटेशन है तो इसका मतलब वहां पर फोटोसिंथेसिस होगा, फोटोसिंथेसिस होगा तो वो ट्रीज क्या करेंगे, एटमॉस्फेयर से CO2 को लेकर के अपनी बॉडी में, अपने शरीर में उसको क्या कर लेंगे, स्टोर कर लेंगे। तो ये बात तो क्लियर हो जाती है कि हमारे फॉरेस्ट जो हैं, हमारे वन जो हैं, वो एक तरीके से कार्बन सिंक का काम करते हैं, ठीक है, कार्बन को अवशोषित करके उसका भंडारण करने का काम करते हैं। मैनेजमेंट आप कैसे कर सकते हो, देखो इसमें बहुत सारी चीजें आ जाएंगी भाई। जैसे आप डिफॉरेस्टेशन को अवॉइड करिए, कहीं पर अगर पेड़ हैं तो उन पेड़ों को काटने से बचिए। इसके बाद आ जाएगा परमानेंट लैंड कंजर्वेशन, यानी कि जो आपका लैंड है उसको कंजर्व करने की कोशिश करिए, लैंड यूज में बहुत ज्यादा कन्वर्जन मत करिए। इसके बाद रिफॉरेस्टेशन एंड रिप्लांटेशन एक्टिविटीज, मान लीजिए किसी जगह पर पहले पेड़ पौधे थे, वो काट दिए गए, वहां का फॉरेस्ट कवर बर्बाद हो गया, तो आप क्या कर सकते हो, उस चीज को वहां पर रिफॉरेस्टेशन कर सकते हो। तो इंप्रूव्ड फॉरेस्ट मैनेजमेंट की जरूरत है। इसी में एक रोल आ जाता है एग्रो फॉरेस्ट्री। देखो एग्रो फॉरेस्ट्री का बेसिकली मतलब क्या है, मान लीजिए कि आपके पास लैंड है, आपके पास जमीन है, उसमें अभी आप क्या करते हो, क्रॉप कल्टीवेशन करते हो। अब उसी लैंड पर आप क्या कर दीजिए, ट्रीज प्लांट कर दीजिए, ठीक है, ट्रीज प्लांट कर दीजिए। जो ट्रीज जो है आपको लकड़ी प्रोवाइड करेंगे या फिर किसी भी तरीके का आप देख लीजिए प्रोडक्ट आपको दे देंगे। जैसे मान लीजिए कि हमने भाई आम के पेड़ लगा दिए, है ना, हमने आ, जो अमरूद के पेड़ हैं वो लगा दिए। तो अब देखो फसल भी आप वहां पर उगा रहे हो और साथ ही साथ उन ट्रीज से आपको दूसरी कमोडिटीज भी मिल रही हैं। तो एग्रो फॉरेस्ट्री का क्या फायदा हो जाएगा, कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन भी होगा और साथ ही साथ इकोनॉमिक बेनिफिट्स भी फार्मर्स को मिल जाएंगे। आ जाता है ग्रासलैंड कंजर्वेशन। मान लीजिए किसी जगह पर हमें एक ग्रासलैंड देखने को मिल रहा है, घास का मैदान देखने को मिल रहा है, तो हम क्या करें, उस ग्रासलैंड का जो ग्रास कवर है इस ग्रास कवर को कंजर्व करने की कोशिश करें, क्योंकि घास भी तो भाई वेजिटेशन ही है ना, वनस्पति की ही बात कर रहे हो। घास भी फोटोसिंथेसिस करेगी, वो भी क्या करेगी, अपने अंदर CO2 को स्टोर करेगी। जब घास सड़ेगी तो वो मिट्टी के अंदर स्टोर हो जाएगा। तो इसका मतलब आ जाएगा कि भाई ग्रासलैंड कंजर्वेशन भी क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और यहां पर भी बात होगी लैंड कंजर्वेशन की। लैंड कंजर्वेशन का मतलब जैसे मान लीजिए किसी इलाके में ग्रासलैंड है, अब आप उसे बेकार जमीन समझ करके उसको कॉमर्शियल एक्टिविटीज में यूज करना मत शुरू कर दीजिए, या फिर उसको फार्मिंग एक्टिविटीज में, एग्रीकल्चर वगैरह में यूज मत करिए, उसका नेचर जो है वो उसी तरीके से बना करके रखिए। फिर आ जाएगा रिन्यूएबल एनर्जी प्रोडक्शन। देखो आप अगर फार्मिंग की बात करते हो, आप खेती किसानी की बात करते हो, तो ऐसा थोड़ी ना है कि फार्मिंग में आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको ऊर्जा की जरूरत होगी ना भाई। मान लीजिए ट्यूबवेल्स लगे हुए हैं, अब वो ट्यूबवेल आप क्या कर रहे हो, नॉर्मल इलेक्ट्रिसिटी का यूज किया जा रहा है, या फिर मान लीजिए हम डीजल इंजन का उसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहां पर बात यह आती है कि Carbon Farming का एक पार्ट ये भी हो जाएगा कि जो एनर्जी रिक्वायरमेंट्स हैं आपकी एग्रीकल्चर की, उन एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को आप कहां से पूरा करिए, जो आपकी रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज है, मेनली सोलर एनर्जी आप देख लीजिए। जैसे भारत सरकार ने एक स्कीम शुरू की भाई, सोलर पंप स्कीम। अब सोलर पंप स्कीम क्या कर रही है, आपके खेत में ट्यूबवेल है, आप उस ट्यूबवेल में क्या लगा लीजिए, वहां पर सोलर पैनल्स लगा लीजिए। अब उन सोलर पैनल्स से आपका वो ट्यूबवेल चलेगा, ठीक है। तो इससे सीधा क्या हो गया कि हमारा कार्बन का एमिशन क्या हो जाएगा, घट जाएगा, एक ये चीज आ जाएगी। और आ जाएगा कंजर्वेशन एग्रीकल्चरल टेक्निक्स, मतलब कृषि के ऐसे तरीके अपनाइए जिससे कि हमारी कृषि जो है वो सस्टेनेबल हो पाए। जैसे जीरो टिलेज, भाई खेतों की जुताई की जाए, बहुत कम जुताई पर काम किया जाए। क्रॉप रोटेशन, ऐसा ना हो कि हर साल एक ही फसल, एक ही क्रॉप कॉम्बिनेशन आप उगा रहे हो, ठीक है। कवर क्रॉपिंग है ना, मिट्टी को कवर करिए, ठीक है, मल्चिंग जिसे हम कहते हैं, तो मल्चिंग का आप इस्तेमाल कर सकते हो। क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट, जब भी फसल कटती है तो जो फसल के अवशेष बचते हैं उन अवशेषों को खेत में ही छोड़ दीजिए, वो धीरे धीरे डिकम्पोज होकर के मिट्टी का क्या बन जाएंगे, पार्ट बन जाएंगे। तो ये सारी चीजें क्या हो सकती हैं, काम आ सकती हैं। इसके अलावा आप देखोगे planting cover crops during fallow periods, मतलब जब आपने जमीन को खाली छोड़ रखा है तो उस टाइम पर आप मिट्टी में ऐसी फसलें डाल दीजिए, है ना, जो कि एक तरीके से मिट्टी को फर्टिलिटी प्रोवाइड करें या मिट्टी को कवर करके रखें, ठीक है। तो ये कंजर्वेशन टेक्निक्स हो जाएंगी। रोटेशनल ग्रेजिंग, अब रोटेशनल ग्रेजिंग क्या है, इसका एक एग्जांपल लेकर के चलते हैं। मान लीजिए किसी जगह पर लैंड है और वहां पर एक ऐसी कम्युनिटी रहती है जो कम्युनिटी क्या करती है, एनिमल हस्बेंड्री करती है, पशुपालन करती है, ठीक है।
अब वो क्या करेंगे भाई, उस जगह का जो ग्रास कवर होगा, जो ग्रासलैंड होगा, जो नेचुरल पास्चर लैंड है, वहां पर अपने जानवरों को वो चराएंगे, ठीक। अब अगर एक ही इलाके में आप ये काम करते रहते हो तो इसका असर वहां के वेजिटेशन पर पड़ेगा। रोटेशनल क्रॉपिंग का या रोटेशनल ग्रेजिंग का मतलब क्या हो जाता है कि मान लीजिए इस जगह का जो ग्रास कवर है आप अभी इसे यूज कर रहे हो, जब यहां का ग्रास कवर खत्म हो जाए तो आप अपने जो एनिमल्स हैं उन एनिमल्स को लेकर के किसी दूसरी जगह पर चले जाइए। इससे क्या होगा, इस इलाके का जो ग्रास कवर हो उसको होगा उसको रीग्रो करने का टाइम मिल जाएगा, वो कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन जो है वो कर सकता है। तो ये रोटेशनल ग्रेजिंग आपका हो जाएगा। अब चलते हैं कि इंडिया के अंदर पोटेंशियल अपॉर्चुनिटीज क्या-क्या हैं। भारत के अंदर अगर हम अवसरों की बात करें, देखो सबसे पहली बात तो भाई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज हैं। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज में आप ये समझ लीजिए कि भारत के अंदर जो एरेबल लैंड है वो लगभग 170 मिलियन हेक्टेयर का है, यानी कि खेती करने के लिए जमीन हमारे पास काफी ज्यादा है। अब अगर हम इस पर Carbon Farming करना शुरू करें तो पोटेंशियल है 63 बिलियन डॉलर्स का, यानी कि हमारी इतनी जो जमीन है अगर इस पर हम Carbon Farming करना शुरू करें ना, तो जो हम कार्बन क्रेडिट्स अर्न करेंगे, जो हमारी एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, उनसे हमें कितना फायदा हो सकता है, तिरसठ बिलियन डॉलर का फायदा हो सकता है। तो ऑब्वियसली ये एक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी हमारे पास है। फिर देखो कार्बन क्रेडिट सिस्टम, वही बात जो मैंने आपको बताया, सीधी सी बात है भाई, क्योटो प्रोटोकॉल ने हमें एक मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म दे दी ना। अब ये मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म ये कहती है कि अगर कोई CO2 का एमिशन, कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन या कार्बन का एमिशन कम करता है तो वो कार्बन क्रेडिट्स अर्न करेगा। अगर ये काम हमारे फार्मर्स करना शुरू कर दें, वो ऐसा एग्रीकल्चरल टेक्निक्स अपनाएं जिससे कि कार्बन का एमिशन कम हो, एटमॉस्फेयर से कार्बन को अपनी सॉइल में या फिर जो प्लांट्स वगैरह वो लगा रहे हैं उसमें स्टोर कर लें, तो इससे बिल्कुल कार्बन क्रेडिट्स, क्रेडिट्स जो है वो अर्न कर सकते हैं। अब देखिए पोटेंशियल कितना है यहाँ पर, पोटेंशियल इतना है कि अगले 20-30 साल में भारत के अंदर जो मिट्टियां हैं वो हर साल 3 से 8 बिलियन टन CO2 वो क्या कर सकती हैं, स्टोर कर सकती हैं, ठीक है। तो अगर इतना हम काम कर ले जाएं, हर साल हम 3 से 8 बिलियन CO2 को अगर स्टोर कर पाएं तो आप कार्बन क्रेडिट्स भी अर्न करोगे। इसके साथ साथ आप क्या देखोगे, जो हमारा नेट जीरो का टारगेट है ना, कि हमारा कार्बन एमिशन क्या हो जाए, नेट जीरो हो जाए, इसको भी हम फुलफिल कर सकते हैं। अब आती है कि भाई रीजनल सूटेबिलिटी है। रीजनल सूटेबिलिटी क्या है? ऐसा नहीं कि Carbon Farming जो है वो हर जगह पर इक्वली इफेक्टिव हो जाएगी। यहां पर एक चीज ये आती है, देखो जैसे इंडो गैंगेटिक प्लेन की बात करोगे, भारत के अगर कुछ क्षेत्रों की बात की जाए, जैसे हमारा उत्तर भारत का जो मैदान है, हाईली फर्टाइल सॉइल है ना, यहां पर इंटेंसिव एग्रीकल्चर हो रहा है। आप डेक्कन प्लेट्यू के रीजन में चले जाइए, इंटेंसिव एग्रीकल्चर हो रहा है। जहां पर एग्रीकल्चर इंटेंसिव है वहां पर आप देखोगे कि भाई अगर क्रॉप कल्टीवेशन ज्यादा हो रहा है तो Carbon Farming वहां पर अच्छी हो सकती है। लेकिन अगर हिमालयन स्टेट्स की बात करें आप, मान लीजिए आप जम्मू कश्मीर, हिमाचल, लद्दाख, उत्तराखंड, इन सब स्टेट्स के बाद हिली टेरेन है, वहां पर क्रॉप कल्टीवेशन की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज नहीं है। या फिर आप जो हमारे कोस्टल एरियाज हैं, कोस्टल एरियाज जहां पर सेलेनाइजेशन है मिट्टी के अंदर, मिट्टी का लवणीकरण है, वहां पर उतनी सूटेबिलिटी हमें देखने को नहीं मिलेगी। अब चलते हैं कि इससे जुड़े हुए चैलेंजेस क्या-क्या हैं। भाई अच्छाइयां तो हम देख रहे हैं, ये काम हमें करना चाहिए, बट चैलेंजेस क्या-क्या हैं। सबसे पहली चीज आप देखोगे सॉइल कॉम्पोजिशन। देखो Carbon Farming भाई अल्टीमेटली चीज किस पर आ जा रही है, अल्टीमेटली चीज आ जा रही है फार्मिंग पर। फार्मिंग किस पर डिपेंड करेगी, सॉइल हेल्थ पर डिपेंड करेगी। अब अगर कोई रीजन है, कोई क्षेत्र है हमारा, और उस क्षेत्र में हम देख रहे हैं कि वहां की जो मिट्टी है, जो सॉइल है, वो सॉइल अच्छी नहीं है, पुअर सॉइल है, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स नहीं है, तो इसका मतलब आप क्रॉप कल्टीवेशन नहीं कर सकते। क्रॉप कल्टीवेशन करने के लिए आपको सॉइल की हेल्थ को इंप्रूव करना पड़ेगा, फर्टिलाइजर्स का यूज करना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात? तो सबसे पहली चीज तो ये आ जाती है सॉइल कॉम्पोजिशन, कि हर जगह पर सॉइल कॉम्पोजिशन जो है वो सूटेबल नहीं होगा। दूसरी चीज आ जाती है ज्योग्राफिकल लोकेशन, कि भाई अवस्थिति कहां पर है, है ना। ज्योग्राफिकल लोकेशन जैसे एलिवेशन आ जाएगा, स्लोप आ जाएगा, प्रॉक्सिमिटी टू वाटर बॉडीज आ जाएगी। जैसे आप सीधी सी चीज लीजिए, हम बात कर रहे थे अभी हिमालयन स्टेट्स की, भाई हाई एलिवेशन पर है, ठीक है। मान लीजिए वहां पर एक तो टेम्परेचर ठंडा है, टेम्परेचर ठंडा है तो वहां पर आप देखोगे लो टेम्परेचर पर बहुत ज्यादा क्रॉप्स आप कल्टीवेट नहीं कर सकते। स्लोप वहां पर स्टीप है, सॉइल इरोजन ज्यादा होता है, इसलिए मिट्टी भी आप देखोगे बहुत ज्यादा फर्टाइल सॉइल हमें देखने को नहीं मिलेगी। फिर आ जाता है प्रॉक्सिमिटी टू वाटर बॉडीज। जैसे मान लीजिए आप भी राजस्थान का एग्जाम्पल लेकर के चलिए, राजस्थान के अंदर अगर हम चाहें कि Carbon Farming को हम बहुत ज्यादा इफेक्टिव कर लें, नहीं कर सकते ना, क्योंकि वहां पर वाटर स्कैर्सिटी है, पानी की कमी है, ठीक। तो जो इलाके ऐसे हैं जहां पर वाटर बॉडीज पास में है या पानी इजिली अवेलेबल है, वहां पर यह काम हो सकता है। फिर आ जाती है बात वेराइटीज ऑफ क्रॉप्स। देखिए जब भी आप क्रॉप सिलेक्शन करते हो ना, क्रॉप सिलेक्शन करते टाइम आपको मिट्टी को देखना होता है, जलवायु को देखना होता है, ग्रोइंग सीजन को देखना होता है, है ना। ऐसा थोड़ी ना कि किसी भी जगह पर आप कोई भी फसल जो है वो उगा लेंगे। अब मान लीजिए राजस्थान में जाकर के आप जो है वो राइस कल्टीवेशन, पैडी कल्टीवेशन करना चाहें, करने को कर सकते हो, बट वहां पर अगर एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशंस की बात की जाए तो उस हिसाब से सूटेबल नहीं है। आप वेस्ट बंगाल में जाकर के वीट कल्टीवेशन करना चाहें तो वो चीज सूटेबल नहीं है। समझ में आ रही है बात? ठीक है। तो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन की जो पॉसिबिलिटीज हैं या Carbon Farming की जो पॉसिबिलिटीज हैं, उसमें यह भी ध्यान रखना पड़ेगा कि जब हम किसी रीजन की बात कर रहे हैं तो वहां पर कितनी क्रॉप वेराइटीज जो हैं वो कल्टीवेट कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया भाई क्रॉप रोटेशन इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। आपको फसलों को क्या करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा। और एक चीज आ जाती है कि आपको लोकल कंडीशंस को समझना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप एक सिंगल प्लान बना लें और हर जगह पर आप उसी प्लान को अप्लाई करोगे। आप लोकल कंडीशंस को समझिए, वहां की सॉइल कैसी है, वहां का टेरेन कैसा है, वहां की क्लाइमेट कैसी है, वहां पर वाटर अवेलेबिलिटी कैसी है, वहां की सोसाइटी किस तरीके से है, उन कंडीशंस के अकॉर्डिंग आपको क्रॉप सिलेक्शन जो है वो करना पड़ेगा। फिर आ जाएगा भाई देखिए वाटर स्कैरसिटी। मैंने कहा ना आपको कि अगर किसी इलाके में पानी ही अवेलेबल नहीं है तो वहां पर क्रॉप कल्टीवेशन करना मुश्किल हो जाएगा या पॉसिबल नहीं हो पाएगा और वहां पर Carbon Farming नहीं हो सकती। फिर आ जाएगा फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स। देखो सीधी सी बात है, कोई भी काम करने के लिए आपको फाइनेंसेस चाहिए, पैसा चाहिए। अब इंडिया में हम एक चीज देखते हैं, ज्यादातर जो हमारे फार्मर्स हैं वो स्मॉल फार्मर्स हैं या फिर मार्जिनल फार्मर्स हैं। अब अगर इन छोटे किसानों, सीमांत किसानों से हम ये एक्सपेक्ट करेंगे कि ये बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड एग्रीकल्चर की तरफ चले जाएं तो वो नहीं जा सकते, क्योंकि इस ट्रांजिशन के लिए उन्हें क्या चाहिए होगा, फाइनेंशियल सपोर्ट की जरूरत होगी। तो वो फाइनेंशियल सपोर्ट उनको प्रोवाइड जब तक नहीं की जाएगी तब तक ये काम नहीं हो सकता। फिर आ जाता है आपका पॉलिसी सपोर्ट। देखिए पॉलिसी सपोर्ट, किसी भी देश के अंदर एक पॉलिसी होना बहुत जरूरी है। आप चाहते हो अगर इस देश के किसान जो है वो Carbon Farming की तरफ चले जाएं तो आपको क्या करना पड़ेगा, Carbon Farming को लेकर के एक पॉलिसी फ्रेमवर्क आप लेकर के आइए, है ना, एक नीति लेकर के आइए कि देखो ये नीति है, किसान अगर ये काम करते हैं तो उनको फाइनेंशियल सपोर्ट इस तरीके से मिल सकती है, उनको बेनिफिट इस तरीके से मिल सकता है, वो कार्बन का एमिशन करेंगे तो उनको इंसेंटिव्स किस तरीके के मिल सकते हैं। समझ में आ रही बात? तो ये एक पॉलिसी सपोर्ट जरूर होना चाहिए। अब चलते हैं कि भाई स्ट्रेटजीज क्या-क्या हो सकती हैं, रणनीतियां क्या-क्या हो सकती हैं। चैलेंजेस हमने देख लिए। रणनीति में सबसे पहली चीज है कि लीगल फ्रेमवर्क। जैसे कि मैंने कहा कि देश के अंदर एक कानूनी ढांचा होना चाहिए। आप एक कानून लेकर के आइए, उस कानून के अंदर सारी चीजें जो है वो बना दीजिए। भाई Carbon Farming की कॉन्सेप्ट क्या है ये लोगों को पता चले, ठीक है। Carbon Farming किस तरीके से क्लाइमेट क्राइसिस को एक तरीके से मिटिगेट कर सकती है ये उसको बताइए। एग्रीकल्चर को कैसे हम सस्टेनेबल बना सकते हैं, ये सारी चीजें उस लीगल फ्रेमवर्क के अंदर होनी चाहिए। दूसरी चीज है डायरेक्ट इंसेंटिव्स फॉर फार्मर्स। भाई देखो हर हर इंसान चाहता है कि अगर वो कोई काम कोई काम कर रहा है तो उसको कुछ फायदा तो हो, कुछ बेनिफिट तो हो। अब अगर किसानों को हम बोलेंगे, फार्मर्स को हम बोलेंगे कि भाई आप Carbon Farming करिए, तो Carbon Farming करने से अगर उन्हें कुछ इंसेंटिव्स मिलेंगे, उनको कुछ फायदा होगा, ठीक है, उनको कुछ मॉनेटरी सपोर्ट मिलेगी, तब तो वो काम करेंगे, ठीक, और वो चीजें उनको डायरेक्टली जो है वो मिलनी चाहिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद आएगा utilising carbon credits and banks. देखो फार्मर्स के लिए एक चीज होनी चाहिए भाई, आप कार्बन का एमिशन कम करोगे तो आप क्या कमा लोगे, आप कार्बन क्रेडिट्स कमा लोगे, ठीक है। उन कार्बन क्रेडिट्स की आप क्या बना दीजिए, एक बैंक बना दीजिए। जितने भी फार्मर्स के कार्बन क्रेडिट्स हैं वो उस बैंक में जाकर के क्या हो रहे हैं, जमा हो रहे हैं। अब यहां से अगर उन्हें कोई परचेस करता है तो जो पैसा आएगा वो फार्मर्स के अकाउंट में क्या हो जाए, ट्रांसफर हो जाए, ठीक है। फिर आ जाएगा कलेक्टिव एंगेजमेंट। देखो ये देश जो है, अगर आप चाहते हो कि इसमें फार्मिंग सेक्टर जो है वो चेंज हो जाए तो किसी एक इंसान के या किसी एक पार्टी के होने से नहीं होगा। इसमें कलेक्टिव एफर्ट की जरूरत होगी जिसमें अच्छी पॉलिसीज होनी चाहिए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होनी चाहिए, ठीक है। क्वांटिफिकेशन मेथड्स बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। किसी किसान ने कार्बन का एमिशन अगर कम किया तो कितना कम किया, इसको क्वांटिफाई करने के भी तरीके होने चाहिए, ठीक है। फिर फाइनेंशियल मैकेनिज्म होनी चाहिए। किसानों को अगर फाइनेंशियल सपोर्ट मिली तो फाइनेंशियल सपोर्ट कौन देगा, बैंक्स देंगी या हमारे जो एनबीएफसीज हैं वो देंगे या प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट करेगा। तो ये इन सब चीजों की जरूरत पड़ेगी। और फिर आ जाएगा अनलॉकिंग सॉइल पोटेंशियल, कि सॉइल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप मिट्टी के अंदर कार्बन को एब्जॉर्ब कर सकते हो, मिट्टी के अंदर कार्बन को स्टोर कर सकते हो, तो मिट्टी के पोटेंशियल को एज कार्बन सिंक समझना, ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगी, ठीक है। तो हमने ये जो पूरा हमारा टॉपिक था, ठीक है, Carbon Farming, पूरा मैंने आपको फटाफट जल्दी जल्दी डिटेल में बता दिया। अब मैं लास्ट में आप लोगों को बता देता हूं। देखिए इस टाइम पर हमारा जीएस का प्री कम मेंस फाउंडेशन बैच चल रहा है, जिसमें आप देखोगे थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे शाम को आठ बजे आपको ज्योग्राफी क्लास मिल जाती है। मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे अगर आप देखोगे तो आपको पॉलिटी की क्लास मिलती है। पॉलिटी क्लास फरिया मैम लेती हैं और ज्योग्राफी क्लास आपकी मैं लेता हूं। ये हमारा इंस्टाग्राम हैंडल का क्यूआर है, इंस्टाग्राम पर आप PareekshaBaaz को फॉलो कर लीजिए। ये Telegram चैनल है जहां पर डेली बेसिस पर आपको क्वेश्चंस हैं, Current Affairs का मटीरियल है, क्लासेस के नोट्स हैं और ये जो भी हमारे वीडियोज आते हैं इन सबके पीडीएफ्स आपको वहीं पर मिलते हैं। अंत में आप लोगों से कहूंगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी फीडबैक जरूर दीजिएगा और जितने भी लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सभी लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। जय भारत, जय हिंद।